नमस्कार, प्रणाम, मैं हूं आदर्श। एक बार फिर से आप सभी का CUET India पर हार्दिक स्वागत है। आज हम आप सभी के हिंदी साहित्य में हम रीतिकाल पर प्रश्नोत्तरी कराएंगे। इसके पहले हम भक्ति काल और आदिकाल पे भी बातचीत कर चुके हैं, उस पर प्रश्नोत्तरी करा चुके हैं और रीतिकाल को मैंने आपको थ्योरी क्लासेस लगभग बता दिया है कंप्लीट जितना निचोड़ है, और आज मैं उसके प्रश्नोत्तरी पे आपसे बातचीत करते हैं। तो आइए सीधे हम समय को न गवाते हुए सीधे क्वेश्चन पे आते हैं। पहला क्वेश्चन में मेरा क्या कहता है रीतिकाल पर। रीतिकाल का पहला क्वेश्चन देखिए भाई, सबसे पहला क्वेश्चन ही आपको मिल गया मिलान करने का। अब आप कहते होंगे ये क्वेश्चन इतने बड़े बड़े होते हैं या इतने उलझाऊ क्वेश्चन होते हैं। नहीं भाई, मेरा मकसद आपको टफेस्ट नहीं, मेरा मकसद आपके एग्जाम हॉल में जैसे भी क्वेश्चन आए किसी भी तरीके से आप उस क्वेश्चन को कर ले जाएं। तो इसलिए थोड़ा सा लेवल हाई रखते हैं जिससे कि आपको एग्जाम हॉल में किसी प्रकार की कोई दिक्कतें न आए। ठीक है, तो आइए सबसे पहला क्वेश्चन क्या कहता है, इसका ध्यान दें कि इन आचार्यों को उनकी कृतियों के साथ सुमेलित करिए। भाई सबसे पहला क्वेश्चन ही है आपके सामने, सुमेलित करिए इन आचार्यों के, उनके आचार्यों को उनके कृतियों के साथ। तो सबसे पहले आए, आप थ्योरी क्लास में पढ़े होंगे, चिंतामणि किसकी है, कौन बताएगा? मतीराम, सॉरी चिंतामणि एक आचार्य हैं, मतीराम, केशव और भिखारी दास, इनके रचनाओं के साथ सुमेलित करना है। ठीक है, तो चिंतामणि भाई आपको हम बताए थे नक्शिक वर्णन तो नहीं, काव्य नहीं। भाई देखिए काव्य कवि कुल कल्पतु द्रुम है यहाँ पे, और यहाँ पे काव्य कल्पतरुम है। तो सबसे पहले हमें जो देखिए मिलान वाले क्वेश्चन में जो सबसे इजीली होता है पहले उसे मिला लिया जाता है। ठीक है, तो सबसे पहले मतीराम की बात करें तो मतीराम से सीधे ललित ललाम आपका याद आ जाएगा। मतीराम ललित ललाम दोनों नाम एक ही पर से इजीली याद हो जाएगा। तो सबसे पहले हम देख लें बी का पांचवा, बी का पांचवा हमारा एक ही ऑप्शन है, मामला सेट हो गया, मतलब D is a right answer होगा। लेकिन यहाँ पे हमें चारों ऑप्शन को चेक करना है। ठीक है, तो क्या होगा भाई, केशव का देखिए भाई नक्शिक वर्णन होता है और भिखारी दास का काव्य निर्णय होता है। तो सी तीसरे का क्या भाई, तीसरे का पहला, तीसरे का पहला देखिए है, दूसरे का पांचवा है, ठीक है, और भिखारी दास मतलब चौथे का दूसरा है, मीन्स पहले का तीसरा। चिंतामणि का क्या भाई, चिंतामणि का तीसरा कवि कुल कल्पतरु होगा भाई, कल्पद्रुम नहीं होगा। ठीक है, इसे सही कर लीजिएगा। ठीक है, ओके, तो इन ए ऑप्शन का क्वेश्चन नंबर एक का पहले का डी इज राइट आंसर. उम्मीद करते हैं आप अच्छे से इसे समझ रहे होंगे, बिल्कुल समझ रहे होंगे। ठीक है, आइए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर टू मेरा क्या कहता है, देखिए भाई फिर से एक क्वेश्चन मिलान करने को आपके सामने आ गया है। क्या है भाई कि निम्नलिखित ग्रंथों को उनके लेखकों के साथ सुमेलित करिए। भाई फिर से सुमेलित कीजिए, कुछ ग्रंथ दिए गए हैं और उनके लेखकों के साथ यहाँ सुमेलित करिए। देखिए अब यहाँ पे कुछ ग्रंथ दिए गए हैं और यहाँ पे उनके लेखकों के नाम दिए गए हैं। थोड़ा सा आपको उलझाऊ होगा क्योंकि अजीब टाइप के क्वेश्चंस हैं, मीन्स कहीं जो ऑप्शंस हैं थोड़ा सा उलझाऊ हैं। इसे आप मतलब ऐसे सोचते हैं कि ऐसा क्वेश्चंस नहीं पूछे जाए, बहुत न्यू ऐसे नहीं पूछे, लेकिन नहीं भाई इसे भी ध्यान देना होगा।
तो ध्यान दे भाई, सबसे पहले क्या है भाई, हम इसमें बात करेंगे भाई, ये क्वेश्चन तो भक्ति काल से लग रहा है आया हुआ है, ठीक है, लेकिन इसमें कहाँ से आ गया, लेकिन फिर भी हम देखते हैं क्या करते हैं भाई। प्रेम सागर और ज्ञान बोध, ठीक है, ज्ञान बोध मलुक दास से लगा देते हैं, ठीक है। बी में पहला देखते हैं भाई, तो बी में बी में पहला ऑप्शन मेरा सेट हो गया बी, ठीक है। पहले सबंगी किसका भाई, तो रज्जब का है, ठीक है, पहले का तीसरा मिल गया, ठीक है। ज्ञान बोध, ज्ञान बोध मलुक दास का मिल गया, ठीक है। प्रेम सागर क्या है, धरणी दास का है। और शब्द सार क्या भाई, शब्द सार जो है किसका होगा भाई, ये होगा बुल्ला साहब का, means B is a right answer, ठीक है। आइए अगले क्वेश्चन पर भाई, ये भक्ति काल से क्वेश्चन है, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है, कुंदन को रंग फीको लागो, ये देखे भाई इंपॉर्टेंट है, कुंदन को रंग फीको लगे झलके अति अंगनी चारु गोराई, यह पंख किस कवि की है, भूषण की है कि देव की है कि बिहारी की है कि मतीराम की है? तो आपको बस इतना याद करना है, कुंदन के रंग फीको लागो भाई मतीराम की पंक्ति है। क्वेश्चन नंबर तीन का D is a right answer, ठीक है, ओके। आइए अगला क्वेश्चन क्या कहता है भाई, अगला क्वेश्चन, ठीक है, क्वेश्चन नंबर चार पर आते हैं। क्वेश्चन नंबर चार क्या कहता है भाई कि इनमें से कौन रीतिबद्ध कवि, अब आप देखेंगे रीतिबद्ध देखकर तुरंत आंसर लगा देंगे, लेकिन पूछा है कि रीतिबद्ध कवि कौन नहीं है, मीन्स इसमें से तीन ऐसे कवि होंगे जो रीतिबद्ध हैं लेकिन एक रीतिबद्ध के कवि नहीं है। तो भाई इसे बताने के सीधे सीधे घनानंद का साम दिख रहा है भाई, option B is a right answer. तो घनानंद किस बद्ध के कवि हैं भाई, तो घनानंद रीत मुक्त कवि हैं, ठीक है, ओके, बहुत बढ़िया, समझ में आ रहा है बिल्कुल भाई। आइए पांचवें क्वेश्चन को फिर से एक बार मिलान करते भाई। हमारे क्वेश्चन में एक एक क्वेश्चन में भाई आपको चार चार क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है। तो देखिए कवियों और कृतियों का सुमेलन कीजिए भाई, दोनों का फिर से सुमेलन करिए भाई या सुमेलित कीजिए। क्या है, केशवदास, केशवदास का क्या भाई, रसिक प्रिया जानते हैं, थ्योरी क्लास में बताए हैं, मतीराम, ललित ललाम बताए हैं, भूषण, शिवा बावनी और देव का तो भाव विलास भाई सब जानते हैं। तो आइए केशव का रसिक प्रिया पहले का दूसरा यहाँ पर है, यहाँ पर भाई ए और सी तो किसी भी हालत में नहीं होगा, किसी भी हालत में नहीं होगा, ठीक है। अब क्या है, मतीराम का ललित लला मतलब बी का पहला मामला मेरा सेट हो गया, यहीं पर दो ऑप्शन को चेक कर रहे हैं, मतलब B is a right answer, ठीक है। तो आइए अगले क्वेश्चन पे आते हैं भाई।
अगला क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर सिक्स, क्या आपको समझ में आ रहा है? बताइए भाई, फटाफट कमेंट करें आप लोग। क्या है कि निम्नलिखित पंक्तियों और कवियों का सुमेलन कीजिए या सम्मेलन कीजिए। भाई फिर से देखिए कुछ टाइप के क्वेश्चन मिल गए। आप कहते हैं, कहें कहते होंगे कि बार बार ऐसे क्वेश्चन जी आएंगे, ताकि आप किसी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो आपको। देखिए थोड़ा सा यहाँ पंक्तियों को दिया है और उनके लेखकों के साथ सुमेलन करना है। यहाँ पे थोड़ा सा आपको कठिनाई महसूस होगी, लेकिन मैं इसे बिल्कुल इजी करूंगा। देखिए क्या है कि कनक कदली पर सिंह समारल पर मेरू सामने, कनक कदली शब्द आ गया भाई, कौन यूज किया है? तो इसे विद्यापति ने यूज किया है, ध्यान देंगे, ठीक है। कनक कदली देखते ही आप इसे विद्यापति में लगाएंगे। अब ऑप्शन को चेक करते हैं, पहले में तीसरा मिल गया भाई, मेरा मैटर हो गया, मामला सॉल्व हो गया, means B is a right answer. लेकिन यहाँ चारों ऑप्शन को चेक करते हैं, नैनन नचाए कहीं मुस्काए, लला फिर आयो खेलन होरी, पद्माकर अतिसूदो स्नेह को मार्ग है घनानंद, मोर पखा सिर ऊपर राखियां आ गुंज की माल गले पहिरियों। अब देखिए भाई, कनक कदली पहले का विद्यापति, नैनन नचाए मुस्काई पद्माकर। अब आप सोचेंगे कि चार में से सबसे इजी तो अतिसुदो स्नेह को मार्ग है जी, लेकिन यहाँ पर मामला सेट नहीं हुआ। तीसरे में ए ए तीन ऑप्शन में मिला है, तो यहाँ पर क्या हुआ तीसरे का पहला। अब क्या है कि मोर पखा सिर, क्या कि मोर पखा सिर ऊपर राखियां, गुंज की माल गले पहिरूंगी। बी का क्या भाई दूसरा क्या है, रस खान की रचना है, सॉरी पंक्तियां हैं, तो B is a right answer. Clear है भाई, समझ लिए, इसे ध्यान से देख लें, चाहे तो इस क्वेश्चन को स्क्रीनशॉट भी कर लें। ओके ठीक है, आइए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहते हैं, क्वेश्चन नंबर सात। क्वेश्चन नंबर सात को देखेंगे भाई कि निम्नलिखित में से कौन सी रीति सिद्ध कवि हैं। अब देखिए भाई यहाँ पर रीति सिद्ध की बात किया, रीति सिद्ध में सबसे फेमस कौन है बताइए फटाफट। बिहारी, बिहारी का नाम आ गया, देव, मतीराम, ये सब क्या है अलग है भाई, रीतिबद्ध में है, लेकिन ये रीति सिद्ध में कौन भाई, बिहारी का नाम, फटाफट, ठीक है। ओके आइए अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, फिर देखिए मिलान करने का क्वेश्चन आपके सामने आ गया। मिलान करिए भाई कि इन काव्य पंक्तियों को उनके कवियों के साथ सुमेलित करिए। फिर काव्य पंक्ति आ गया और उनके कवियों के साथ सुमेलन करना है भाई। तो अति सुधो स्नेह को मारा गए, पिछले वाले में फिर एक पंक्ति मिल गई, तो भाई ये घनानंद को मिला देंगे, ठीक है। तो घनानंद ए का पांचवा देख ले, ए का पांचवा मिल गया भाई, ए का पांचवा, ए का पांचवा इसमें है और इसमें, मीन्स भाई ए और सी तो किसी भी हालत में नहीं होगा। अब क्या होगा, बी और डी को चेक करना है, ठीक है। साजी चतुरंग वीर रंग में तुरंग चढ़, भाई ये बोधा की पंक्तियां हैं। बी का तीसरा, बी का तीसरा यहाँ यहाँ भी मिल गया। अब आपको चेक करना है, गुल गुली गिल में गलीचा है, गुणीजन। और आगे के कवि रिझी हैं तो कविताई, न तो राधिका कन्हाई, सुमिरन को बहाना है। भाई ये तो भिखारी दास की पंक्तियां दिख रही हैं, तो डी में दूसरा, डी में दूसरा मामला सेट हो गया। ऑप्शन क्या है भाई? D is a right answer, means C का गुलगुली गिल में गलीचा, गुलगुली गिल में गलीचा, याद करें पद्माकर, पद्माकर भाई, तो D is a right answer, ठीक है, ओके, बहुत बढ़िया, समझ में आ रहा है भाई, समझ में आ रहा है, बताएं। अगले क्वेश्चन पे आइए। अगला क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कहता है भाई, इसे तो देखते फटाफट आंसर लगाएंगे। अमी हलाहल मद मदे भाई रसनीन लगा दो, आगे बढ़ जाओ, लेकिन पूरा पढ़ लो। क्या है भाई कि अमी हलाहल मद भरे सेत श्याम रतनार, अजियत मरत झुक झुकी परत, जियत मरत झुकी झुकी परत, जेहि चितवत एक बार। मैंने आपको थ्योरी क्लास में इस सीधे पंक्तियों को बताया है, लिखवाया है, तो रसलीन is right answer, okay, ठीक है। आइए अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर टेन क्या कहता है भाई, जरा इसे ध्यान दें। क्वेश्चन नंबर टेन क्या कहता है कि इनमें से किस कवि ने लक्षण ग्रंथ नहीं लिखा है। मैंने आपको बताया था कि रीतिबद्ध कवि कौन है जो रीति की परंपरा का अनुसरण किया है, लेकिन रीति अगले में रीति सिद्ध में कौन आएंगे जो री, रीति के क्या लक्षण ग्रंथ तो नहीं लिखा है, लेकिन रीति की परंपरा का अनुसरण किया है, तो रीति सिद्ध, रीति सिद्ध में कौन आएगा भाई, बिहारी, ठीक है, तो D is a right answer, okay. आइए अगले क्वेश्चन पे, अगला क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या कहता है, इसे ध्यान दें। बरवे नायिका भेद का रचनाकार कौन है भाई, तो रहीम दास, आप भी जानते हैं, बताएं क्लास में, ठीक है, तो A option is a right answer, okay. आइए अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर बारह, फिर आप एक बार थोड़ा इसे मिलान करें भाई, मिलान करिए क्वेश्चन नंबर बारह को। क्वेश्चन नंबर बारह क्या कहता है कि निम्नलिखित काव्य ग्रंथों को उनके रचनाकारों के साथ सुमेलित कीजिए। कुछ ग्रंथ दिए गए हैं और कुछ रचनाकार दिए गए, उन्हें आपको सुमेलित करना है। तो हित तरंगरी बताइए भाई, थ्योरी क्लास आपने आप देखे होंगे। कृपाराम, कृपाराम कहाँ है भाई, तीसरे पे हैं। प्रेम वाटिका, प्रेम वाटिका भाई रसखान, मदनाष्टक, रहीम, अंग दर्पण रसलीन, ठीक है। तो पहले का चौथा, पहले का चौथा मामला मेरा एक ही ऑप्शन से सेट हो गया, C is a right answer. लेकिन अन्य भी ऑप्शन को चेक करते हैं। प्रेम वाटिका क्या मिलता है भाई, बी का चौथा, बी का, यहाँ तो मामला सेट नहीं हो रहा है भाई, और सॉरी हित तरंगरी जो है, हित तरंगरी का कृपा राम है, और पहले का तीसरा, मैंने पहले का चौथा, सॉरी पहले का तीसरा means A is a right. फिर भी यहाँ पर भी एक ऑप्शन को चेक करने में मामला सेट हो गया भाई, इस चीज का ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो क्या है, ध्यान दें, हित तरंगिणी, हित तरंगिणी भाई कृपाराम, पहले का तीसरा, पहले का तीसरा देखिए मिल गया, मामला सेट हो गया। बी का चौथा प्रेम वाटिका, प्रेम वाटिका रस खान, मदनाष्टक रहीम पहला, और डी का दूसरा अंग दर्पण रसलेन, ठीक है। तो A is a right answer. क्या भाई समझ में आ रहा है? सारे क्वेश्चन आपको लग रहे हैं कि थ्योरी क्लास से हैं कि नहीं है भाई, और यही आपके एग्जाम में बिल्कुल यही क्वेश्चन छपेंगे, ठीक है। आगे देखिए अगले क्वेश्चन को फिर मिलाइए, फिर से मिलान करने को क्वेश्चन आपके सामने कि निम्नलिखित पंक्तियों को, थोड़ा सा यहाँ पर टफेस्ट क्वेश्चन आपको उलझा सकता है, पंक्तियों को उनके साथ कवियों का नाम सुमेलित करिए, सुमेलित करिए भाई। कुछ पंक्तियां दिया गया, उनके कवियों के नाम दिया गया है। शाही के सब जीव हैं कोरी कुंजर दोय, फटाफट बताइए कबीर की पंक्तियां हैं भाई। देसिल बैना सब जन मिठा, कौन बोलता है? विद्यापति मिथिला में, ठीक है। भूषण बिनु न बिराजई कविता बनिता मित, केशवदास आपने पढ़ा है। नैनन नचाए कहीं मुस्काए लता पद्माकर होना चाहिए भाई, फिर भी एक बार चेक करते हैं। साई के सब जीव हैं कबीर, पहले का दूसरा मामला, पहले के दूसरा मामला से, तो एक ही ऑप्शन में होगा भाई, डी जे राइट आंसर होगा, ठीक है। फिर भी चेक करते हैं। देसिल बैना सब जन मिठा राइट है, ठीक है। भूषण बिनु न बिनाजई कविता बनिता मित, कौन है भाई? सी का चौथा, सी का चौथा तो यहाँ पे गलत दिया भाई, ऑप्शन यहाँ ऑप्शन को सेट करने में गलत हुआ है, लेकिन ये क्वेश्चन सही है भाई। देखिए क्या है कि दे साई के सब जीव है कोरी कुंजर दो है भाई, इसके लेखक कबीर हैं, ठीक है। तो पहले का दूसरा, पहले का दूसरा इसी ऑप्शन में है। देसिल बैना सब जन मिठा विद्यापति का है, ठीक है। तो ये क्या है भाई, दूसरे का पहला, अब तक तो सही है, लेकिन भूषण बिनु न बिराजई कविता बनिता मित, ये पद्माकर का नहीं है भाई किसी भी हालत में। भूषण बिनु न बिराजई कविता बनिता मित, केशव का यहाँ पर चौथा होना चाहिए, और नयनन नचाए कहीं मुस्काए लला, ये पद्माकर का यहाँ पर तीसरा होना चाहिए। इसे आप अपना सेट सही कर लीजिएगा, ठीक है। तो D is a right answer होगा। ओके भाई, बढ़िया बढ़िया, सबको समझ में आ रहा है, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर चौदह को ध्यान दे। निम्नलिखित कवियों में रीति सिद्ध कवि कौन है भाई? बिहारी, कितनी बार बता चुके हैं। Option number A is a right answer. आपके एग्जाम में ऐसे भी क्वेश्चन आएंगे, लगाइए फटाफट, आप आगे बढ़िए, ठीक है। आइए क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर पंद्रह को जरा ध्यान दे। निम्नलिखित में से कौन सी रचना चिंतामणि की है भाई? चिंतामणि की रचना कौन सी है भाई? चिंतामणि, चिंतामणि कवि कुल कल्पतरु, क्लियर है, बताए हैं क्लास में। C is a right answer, okay, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सोलह क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर सोलह को देखिए भाई, फिर से आपको यहाँ पर मिलान करना है, मिलान करिए फटाफट। क्वेश्चन नंबर सोलह क्या कह रहा है कि निम्नलिखित कवियों को उनकी कृतियों के साथ सुमेलित कीजिए भाई। सुमित्रा नंदन पंत, अब देखिए छायावाद के कवि इसमें आ गए भाई, मिलान वाले में कहीं से आ सकते हैं, इस चीज का ध्यान रखिएगा। सुमित्रा नंदन पंत भाई क्या भाई, ग्राम्या।
और ये वनानंद नहीं है भाई, ये घनानंद है। घनानंद का है इश्क लता, लेकिन इश्क नामा किसका है? बोधा का, ध्यान रखिएगा। घनानंद का है इश्कलता। केशवदास की कवि प्रिया, कुतबन का मृगावती। आइए आंसर को चेक करते हैं। पहले का चौथा भाई, एक ही ऑप्शन को चेक करने में मामला सेट हो गया, लेकिन अन्य को भी देखें। घनानंद मतलब बी का तीसरा सही है। केशवदास तीसरे का, तीसरे का कितने भाई, यहाँ पर देखिए पहले ऑप्शन पे देखिए, ऐसे जल्दीबाजी क्वेश्चन एग्जाम हॉल में करेंगे तो आपसे गलतियां करके आएंगे। नहीं, पहले का चौथा दो जगह मिला है भाई, बी में और डी में, तो ठीक है पहले बी और डी को हम चेक करेंगे। बी और डी क्या कहता है? ए ए ए और सी तो किसी भी हालत में नहीं होगा। मीन्स पहले का सुमित्रा नंदन पंत ग्राम्या बी में मिल गया और सी में मिल गया। अभी मेरा मामला सेट नहीं हुआ है, दूसरा ऑप्शन को चेक करते हैं। घनानंद इश्कलता बी का तीसरा, बी का तीसरा, यहाँ भी यहाँ भी, अभी भी मामला सेट नहीं हुआ। फिर आगे देखते हैं केशवदास, केशवदास की कवि प्रिया है, सी का पहला, सी का पहला, अब जाकर मामला सेट हुआ भाई। D is a right answer. Question number सोलह, D is a right answer. Okay ठीक है, आइए क्वेश्चन नंबर सत्रह पे। अगला क्वेश्चन सत्रह नंबर क्वेश्चन को ध्यान दे भाई, क्या कहता है? काव्य की रीति सुखी, सॉरी काव्य की रीति सिखी सुखी होगा भाई या सिखी, ठीक है। काव्य की रीति सिखी सुकबीर सो देख सुनी बहुलोक को। इस काव्य की कवि काव्य की रीति सिखी सुकबीन भाई भिखारी दास ऑप्शन में है, मारिए फटाक देना, D option is right answer. ठीक है, ओके, बहुत बढ़िया, समझ में आ रहा है? बताएं भाई, समझ में आ रहा है? एक भी क्वेश्चन बाहर तो नहीं जा रहा है, सारे क्लास में मिल रहे हैं, बिल्कुल मिल रहे हैं। चंडी चरित मैंने आपको बताया, बताइए इस क्वेश्चन का जवाब आप बताएंगे क्या होगा भाई, थोड़ा सा समय ले। चंडी चरित कौन है भाई? सूदन का होगा, भूषण, लाल कवि और गुरु गोविंद। फटाक देना बताइए भाई, गुरु गोविंद सिंह का, या कभी कभी केवल गोविंद सिंह आपके ऑप्शन में आएंगे। तो चंडी चरित्र किसकी है भाई? तो गोविंद सिंह की रचना, इतना ध्यान रखिएगा, ठीक है। ओके, आइए अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर उन्नीस क्या कहता है, जरा इसे ध्यान दे भाई कि प्रताप शाही, भाई ध्यान देंगे आपको क्लास के दौरान मैंने प्रताप शाही की रचनाओं का जिक्र किया, तो वही यहाँ पर पूछा गया है प्रताप शाही की रचना क्या है कि नहीं है। अब आपको बताना है कौन नहीं है भाई, काव्य विलास, नवरस तरंग, व्यंग्यार्थ कौमुदी और श्रृंगार मंजरी, श्रृंगार मंजरी भी है, व्यंग्यार्थ है, काव्य विलास भाई नवरस तरंग नहीं है, तो B is a right answer, इस चीज का ध्यान रखिएगा, ठीक है। आइए अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर बीस क्या कहता है, जरा इसे ध्यान दे भाई। छत्र प्रकाश प्रबंध काव्य की रचना कौन है भाई, कौन बताएगा छत्र प्रकाश? फटाफट बताइए, क्लास में बताएं तो लाल कवि, ध्यान रखेंगे, C is a right answer, ठीक है।
ओके, आइए अगले क्वेश्चन। भाई हम लोगों ने 20 क्वेश्चन कर लिया, देखिए कितना कम समय में फटाफट हम पढ़ते चल रहे हैं। 20 क्वेश्चन कर लिए, लेकिन ये 20 क्वेश्चन कहीं ना कहीं 50 क्वेश्चन के बराबर हैं, कई कई क्वेश्चन मिल रहे हैं। आइए देखिए फिर से एक सुमेलित करिए, निम्नलिखित रचनाओं को उनके कवियों के साथ सुमेलित कीजिए। भाई कवियों के साथ आपको सुमेलित करना है, क्या करना है? छत्रसाल दशक, छत्रसाल दशक किसका है भाई? ये तो भूषण का होगा। कवि कुल कल्पतरु, चिंतामणि, भाव विलास, देव और इश्कलता घनानंद। भाई बार बार क्वेश्चन आप कहते हैं ये, लेकिन मिलान में ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं भाई, तो मिलाइए। छत्रसाल दशक भूषण पहले का तीसरा कहाँ मिला भाई? मामला तो सेट हो गया यहीं पर, एक ऑप्शन को चेक करने पे मामला सेट। लेकिन आगे भी देखें, कवि कुल कल्पतरु बी का चौथा सही है, भाव विलास सी का दूसरा सही है, इश्कलता घनानंद चौथी सॉरी चौथे का पहला, तो D is a right answer. Okay ठीक है, आइए अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22, फिर से मिलान करिए भाई, फिर मिलान करिए, बार बार मिलान करिए, ऐसे मिलान करिए और एग्जाम हॉल में सब मिलाकर चले आइए। ठीक है, निम्नलिखित कृतियों को उनके कवि आचार्यों के साथ सुमेलित करिए। कुछ कवि आचार्य हैं, उनके कृतियों के साथ आपको सुमेलित करना है। रस रहस्य फटाफट बताइए भाई, मैंने बताया है रस रहस्य किसका है, तो कुलपति मिश्र का है। रस सारांश दिया है आपके सामने, कवि कुल कल्पतरु दिया है, ललित ललाम दिया है। ललित ललाम फटाक देना, ये किसको मारेंगे भाई? मतीराम को मारेंगे। कवि कुल कल्पतरु चिंतामणि को मारेंगे, तो रस सारांश सीधी सी बात है भिखारी दास को मारेंगे। तो आइए रस रहस्य कुलपति मिश्र, ए का दूसरा, ए का दूसरा मामला तो एक ही ऑप्शन में यहाँ भी सेट हो गया, बी इज राइट आंसर. लेकिन आगे भी देखें, रस सारांश किसका है भाई? भिखारी दास का है, सही है पहला। कवि कुल कल्पतरु सी का चौथा, सी का चौथा सही है चिंतामणि, ठीक है। और आगे ललित ललाम कितना भाई? मतीराम का, तो डी का तीसरा, तो डी का तीसरा मिल रहा है, ठीक है भाई, B is a right answer. सब कुछ सही तो है, समझ में आ रहा है? बताइए भाई फटाफट, समझ में आ रहा है कि नहीं? ओके, आइए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहता है भाई? अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर तेईस कहता है, इसे ध्यान दें, क्या कहता है क्वेश्चन नंबर तेईस कहता है कि पानी परात को हाथ छुयो नहीं, नैनन के जल तो पग धोए। भाई देखिए तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बार बार एग्जाम में पचासों बार ऐसा क्वेश्चन पूछा जा चुका होगा, सभी एग्जामों की बात करें तो। क्या है कि पानी परात को हाथ छुयो नहीं, पानी जो परात में हाथ को छुयो नहीं, नैनन के जल से पग धोए। आपसे पूछा जा सकता है इन पंक्तियों में कौन सा अलंकार है, तो भाई अलंकार की जब हम बात करेंगे तो अलंकार होता है अतिशय, अतिशयोक्ति। कभी कभी अतिशयोक्ति का वर्तनी भी आपसे पूछ लिया जाता है, तो ध्यान देंगे पूरा स होता है भाई। कभी कभी आप लोग केवल आधा स लगा दे, शयोक्ति नहीं होता है, ये गलत है, पूरा स होगा।
और लेकिन क्या है कि पानी परात को हाथ छुयो नहीं, नैनन के जल से पग धोए। मीन्स परात का जो पानी से हाथ नहीं छू पा रहे हैं और अपने आंखों के आंसू से पूरा पैर धो ले रहे हैं। तो भाई ये कहीं ना कहीं बढ़ा चढ़ा कर बात ही कही गई है, जिसे इंग्लिश में हाइपर बोल बोलते हैं, तो अतिशयोक्ति अलंकार होगा। इसमें क्या पूछा है भाई, इसको ध्यान दे, किस कवि की पंक्तियां हैं, फटाफट बताइए पंक्तियां किसके भाई? सूरदास, गंग कवि, रहीम, नरोत्तम दास। तो भाई D is a right answer, means Narottam Das is a right answer. Okay, clear है, समझ में आया? ठीक है, आइए अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन क्या कहता है भाई? अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24 को देखे, थोड़ा सा यहाँ पे उलझाऊं क्वेश्चन। अब आपको यहाँ पे जल सॉरी काल क्रमानुसार लगाना है। जन्म काल के अनुसार निम्नलिखित कवियों का सही क्रम क्या होगा? बिहारी, चिंतामणि, चिंतामणि, भूषण। तो भाई सबसे पहले बिहारी ही हैं, आप कहीं पहले बिहारी नहीं थे। A is a right answer. लेकिन देख लें बिहारी के बाद चिंतामणि आएंगे, चिंतामणि भूषण आएंगे और भूषण के बाद भाई मतीराम आएंगे। ठीक है, इस चीज का ध्यान रखिएगा। आइए अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 25 क्या कहता है, जरा इसे ध्यान दे। क्वेश्चन नंबर 25, विज्ञान गीता किसकी रचना है भाई? केशव का बार बार मैंने बताया है, A is a right answer. ठीक है, ओके, आइए अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 26 क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर 26 देखें, रस गंगाधर में पंडित राज जगन्नाथ ने किस बादशाह की प्रशंसा? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और मस्त क्वेश्चन है एकदम, बिल्कुल लाजवाब क्वेश्चन। क्या भाई कि रस गंगाधर किसकी, आपसे ये नहीं पूछा किसकी रचना है, सब जानते हैं पंडित गंगाधर का, पंडित राज जगन्नाथ का, सॉरी। तो रस गंगाधर जो है पंडित राज जगन्नाथ ने इस ग्रंथ में किस बादशाह का वर्णन किया है? शाहजहां का, अकबर का, औरंगजेब का, बाबर का? नहीं भाई, शाहजहां का इन्होंने वर्णन किया है। Option number A is a right answer. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 26 का ध्यान देंगे। आइए अगले क्वेश्चन पे बताएं भाई, समझ में आ तो आ रहा है ना? बिल्कुल कोई दिक्कत तो नहीं है, कोई कठिनाई तो नहीं है, सब कुछ ठीक है भाई, बिल्कुल बढ़िया। समझिए कि रीत मुक्त श्रृंगारिक कवि नहीं है। अब आपसे पूछा जा रहा है निम्नलिखित में कौन ऐसा कवि जो रीत मुक्त और श्रृंगारिक कवि नहीं है? तो भाई रीत क्या है, रीत मुक्त पूछा गया है, तो इसमें रीत मुक्त सभी कवि हैं, पूछा है कौन नहीं है, तो भाई आपको सेनापति बताना होगा। आलम भी है, दिलदेव भी है, ठाकुर भी है, तो सेनापति नहीं है, तो A is a right answer. ठीक है, ओके, बहुत बढ़िया। आइए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 28 क्या कहता है? 28 को देखे भाई, प्रकृति के नाना रूपों के साथ केशव के हृदय का सामंजस्य कुछ भी न था। अब देखिए, अब तक आपने क्वेश्चन या ग्रंथ वगैरह को देखा था, अब कुछ पंक्तियों को भी देखेंगे भाई। आपके सामने हर टाइप के हम क्वेश्चन को लाएंगे, जिससे आप एग्जाम में किसी भी क्वेश्चन को फेस करने से डरे नहीं और आसानी से करें। प्रकृति के नाना रूपों मतलब बहुत सारे रूपों के साथ केशों के हृदय का सामंजस्य कुछ भी न था। यह कथन किसका भाई, कौन कह सकता है? केशव को कभी हृदय नहीं मिला था, कौन कहा? पांडित्य नहीं था, पांडित्य का चमत्कार करना चाहता था, कौन कहा? सबको शुक्ल जी ने कहा भाई, ध्यान देंगे। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी राइट आंसर। ठीक है, B is right answer. Question number अगले पे 29 क्या कहता है, इसे जरा ध्यान देंगे। क्वेश्चन नंबर 29 क्या कहता है?
कि रीतिकाल के किस कवि ने अपनी कविताओं में ऋतुओं एवं त्योहारों के साथ जीवन को खूबसूरती के साथ मिला दिया है। फटाफट आपको बताना है, क्या बताना है, फिर से देखें, रीतिकाल के किस कवि ने अपनी कविताओं में ऋतुओं और त्योहार, मतलब सीजन्स जो मौसम होते हैं ऋतुओं को और सारे त्योहारों के साथ जीवन को खूबसूरती के साथ मिलाया है। भाई देखिए बिहारी, देव, घनानंद और पद्माकर। कौन बताएगा फटाफट इसे आंसर बताइए भाई। इसका आंसर होगा पद्माकर, ठीक है। Option number D is a right answer. Okay, question number उनतीस पद्माकर, ठीक है। आइए क्वेश्चन नंबर तीस क्या कहता है, जरा इसे ध्यान दे। हिंदी काव्य शास्त्र की निम्नलिखित कृतियों का सही काल क्रमानुसार। भाई थोड़ा सा यहाँ उलझाऊ क्वेश्चन, क्या भाई? श्रृंगार निर्णय नहीं भाई रसराज होगा पहले, ठीक है, तो ये दोनों तो नहीं होगा किसी भी हालत में। अब क्या होगा, रसराज हो गया, रसराज हो गया, श्रृंगार निर्णय रसिकानंद, भाई इसमें क्या होगा तो श्रृंगार निर्णय, ठीक है, रसिकानंद तो ये रस कलश लास्ट में, ठीक है, B is a right answer. Okay, ठीक है। आइए अगले क्वेश्चन पे आइए। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, को सुमेलित करिए भाई, अगले क्वेश्चन को सुमेलित करिए फटाफट, आप लोग सुमेलित करिए भाई एक दूसरे से। क्या है, रचनाकार दिया है और रचना दिया है। भूषण, भूषण का क्या है भाई, भूषण को फटाफट बताइए किससे मिलाएंगे, रा रस रत्नाकर रस, ठीक है। जो सबसे इस ऐसे क्वेश्चन आने पे हम क्या करते हैं, सबसे इजिली को पहले मिलाते हैं। तो मतीराम का भाई रसराज होगा, पढ़े हैं। घनानंद का इश्कलता होगा, ठीक है, तो घनानंद का इश्कलता बी का तीसरा, बी में तीसरा मामला तो मेरा यही सेट हो गया एक ऑप्शन में। अब ध्यान दें, भूषण, भूषण का क्या है, रस सारांश, घनानंद का इश्कलता, ठीक है। सुरती मिश्र का किसका है भाई, सुरती मिश्र का रचना रस रत्ना का, रसराज मतीराम का है और रस रत्ना का सुरती मिश्र का है, ध्यान देंगे, ठीक है। हो गया भाई चारों, ठीक है। पहले का चौथा, दूसरे का तीसरा, दूसरे का तीसरा, ठीक है, तीसरे का पहला और चौथे का दूसरा, ठीक है। A is a right answer. Okay, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर बत्तीस को देखेंगे भाई। ललित लाम किसका ग्रंथ भाई, ये तो सिंपल इजी सी बात है, मतीराम का है, ठीक है, D is a right answer. Okay, आइए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तैंतीस को फिर से सुमेलित करिए भाई, तैंतीस को सुमेलित करिए फटाफट, आप लोग सुमेलित करिए भाई। क्या है कि निम्नलिखित रचनाकारों को उनकी रचनाओं के साथ सुमेलित करना है। रचनाकार कुछ दिए गए हैं और उनकी रचनाएं हैं उसके साथ आपको सुमेलित करना है। चिंतामणि, चिंतामणि कहाँ जाएंगे भाई, रसराज के साथ जाएंगे। मती सॉरी सॉरी चिंतामणि रसराज के साथ नहीं जाएंगे भाई, तो मतीराम के साथ जाएगा।
मतीराम क्या जाएगा भाई? मतीराम के साथ जाएगा कौन भाई? रसराज जाएगा, भूषण जाएगा शिवा बावनी के साथ, रसलीन जाएंगे अंग दर्पण के साथ। तो चिंतामणि किसके भाई? रस रस नहीं, रस रस तो कुलपति मिश्र का है भाई, काव्य प्रकाश पे जाएंगे, ठीक है, काव्य प्रकाश। और साहित्य में तो काव्य प्रकाश मम्मट का है, भी ध्यान देंगे। तो इसमें क्या है, चिंतामणि पहले का पांचवा मामला तो यहीं सेट हो गया भाई, बी का चौथा मतीराम का रसराज, ठीक है, भूषण का शिवा बावनी, तीसरे का दूसरा पहले, चौथे का पहला, ठीक है, D is a right answer. Okay, सब कुछ बढ़िया तो चल रहा है भाई, समझ में आ रहा है बिल्कुल भाई। आइए चौथे क्वेश्चन पे। चौथा क्वेश्चन क्या कहता है भाई? चौथा क्वेश्चन की हिंदी रीति ग्रंथों की परंपरा चिंतामणि चित्र, सॉरी हिंदी रीति ग्रंथों की परंपरा चिंतामणि त्रिपाठी चित, वही तो त्रिपाठी होगा भाई, यहाँ पे, यहाँ पर चिपा चित्राठी लिखा गया है, त्रिपाठी होगा। हिंदी रीति ग्रंथों की परंपरा चिंतामणि त्रिपाठी से चली, रीतिकाल का आरंभ उन्हीं से मानना चाहिए। किस इतिहासकार का कथन है? फटाफट बताएं। तो रामचंद्र शुक्ल का कथन है। A is a right answer question number चौंतीस का, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या कहता है भाई, जरा इसे ध्यान दीजिए। हिंदी साहित्य के रीतिकाल को श्रृंगार काल नाम निम्नलिखित में से किस इतिहासकार ने दिया? रीतिकाल तो शुक्ल ने दिया है, तो शुक्ल तो किसी भी हालत में नहीं होगा। अब श्रृंगार काल पूछा है तो विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने भाई श्रृंगार काल का नाम दिया है, mean C is a right answer. Okay, बहुत बढ़िया, ठीक है। आइए क्वेश्चन नंबर छत्तीस, थर्टी सिक्स क्या कहता है? भिखारी दास ने काव्य निर्णय में किसका विवेचन किया है? सर्वांग विवेचन का, अलंकार विवेचन का, छंद विवेचन का, काव्य भेद का। तो नहीं भाई, सर्वांग विवेचन का वर्णन किया है। Option number A is a right answer question number छत्तीस, थर्टी सिक्स का। क्वेश्चन नंबर सैंतीस अगला क्या कहता है भाई, जरा इस पर ध्यान दे। रामचंद्र शुक्ल ने बिहारी की भाषा के बारे में क्या कहा है भाई? तो बिहारी की भाषा के बारे में, बिहारी की भाषा चलती है ना, बिहारी की भाषा साहित्यिक है। थोड़ा सा इसमें बात विचार कर सकते हैं, सही हो सकता है। आगे क्या दिया है कि बिहारी की भाषा साहित्यिक है, तो है भाई, बिहारी की भाषा चलती होने पर भी साहित्यिक है, और बिहारी की भाषा में शब्द वैचित्र बहुत कम है, ये तो गलत है। शब्द बहुत भाई, गागर में सागर बिहारी ने भर दिया है। तो बिहारी की भाषा भाषा चलती होने पर भी साहित्यिक है, ये वाला ज्यादा अच्छा है भाई। C is a right answer, ठीक है। आइए अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर अड़तीस क्या कहता है, इसे ध्यान दे भाई, फिर से इसे आगे आपको सुमेलित कीजिए फटाफट, आप लोग सुमेलित करिए भाई, सुमेलित करिए। क्या है, रचना दिया है और रचनाकार दिया है। अर्ध कथानक किसका है भाई, फटाफट बताइए। तो बनारसी दास का है। काव्य कल्पद्रुम पूछा है भाई, सेनापति का होगा, ध्यान दीजिए। काल काव्य कल्पतरु किसका है, चिंतामणि का है। काव्य कल्पद्रुम पूछा है, द्रुम शब्द है, ध्रुव नहीं है, तो मुबारक का, सॉरी सेनापति का होगा, ठीक है। बारह मासा दिया है और अलग शतक दिखा है। पहले अर्ध कथानक हम चेक करें, पहले का दूसरा कहाँ मिला है, मामला तो एक ही ऑप्शन में सेट हो गया, C is a right answer. में दूसरे का तीसरा काव्य का सेनापति, ठीक है।
अलग शतक किसका भाई? मुबारक का है, मुबारक का ध्यान देंगे, अलग शतक है, ठीक है। और बारह मासा किसका है भाई? बारह मासा सुंदर कवि का है, ध्यान देंगे, ठीक है। तो C is a right answer question number अड़तीस का। सब बढ़िया भाई, समझ में आ रहा है, कोई दिक्कत तो नहीं, अच्छे से पढ़िए, ठीक है। फिर से क्वेश्चन को है यहाँ पे आपको सुमेलित करना है, फटाफट सुमेलित करिए, बार बार सुमेलित करने क्वेश्चन इसलिए रखा जाता है ताकि आपको चार चार ऑप्शन मिलेंगे, चारों ऑप्शन चार चार क्वेश्चन हो जाएंगे, ठीक है। तो ध्यान देंगे, हित तरंगनी, हित तरंगिनी भाई कृपाराम होगा, सुदामा चरित क्या होगा भाई? माधवानल काम कंदला क्या है भाई? आलम का है। विज्ञान गीता केशव का है। सुदामा चरित नरोत्तम दास की रचना, पानी परात गयो हाथ छुयो नैनन के नैनन के अश्रु पग पग धोयो। तो ध्यान देंगे नरोत्तम दास का क्या है? सुदामा चरित, हित तरंगी पहले का पांचवा मामला सेट हो गया एक ही ऑप्शन से, बी is a right answer. लेकिन अन्य भी चेक करें, सुदामा चरित नरोत्तम दास सही है भाई, माधवानल काम कंदला तीसरे का तीसरा ही है, और विज्ञान गीता चौथे का दूसरा सही है, B is a right answer question number उनतालीस का, ठीक है। ओके, बहुत बढ़िया। आइए अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन क्या कहता है भाई, जरा इसे ध्यान दें। गीत संग्रह क्या रचना, थोड़ा सा एक नया रचना आपके सामने मिल गया, लेकिन ध्यान रखेंगे गीत संग्रह। ऑप्शन क्या है? सुरती मिश्र है, रसनिधि है, रसिक गोविंद है, श्रीपति है भाई। तो यहाँ पे Rasnidhi is right answer, B is a right answer. Okay, सब कुछ बढ़िया, समझ तो आ रहा है भाई, बिल्कुल। आइए क्वेश्चन नंबर इकतालीस, फोर्टी वन क्या कहता है, ध्यान दें। राम और सीता के विवाह के अवसर पे, जब राम और सीता का विवाह हुआ था तो उस अवसर पर किस कवि ने मिथिला के स्त्रियों से गारी गीत गवाया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मीन्स हमारे कहने का मतलब वहां विवाह हो रहा था वहां पे इस कवि ने जाकर उपस्थित नहीं था। उस उस विवाह का जो वर्णन हुआ है उस समय में अपने पुस्तकों में किस कवि ने मिथिला राम और सीता के विवाह के अवसर पे किस कवि ने क्या किया भाई, मिथिला के स्त्रियों से गारी गीत गवाया था? तो तुलसीदास, केशवदास, स्वामी अग्रदास, प्राणचंद चौहान, ये तो नहीं होगा, किसी दो में से कंफ्यूज आपको हो सकता है। तुलसीदास ही राइट आंसर, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बयालीस क्या कहता है भाई, जरा इसे ध्यान दें। बयालीस क्या कहता है, राजनीतिक रूप से रीतिकाल मुगलों के शासन के वैभव के आगे सेट करना है कि राजनीतिक रूप से रीतिकाल मुगलों के शासन के वैभव के चरमोत्कर्ष का युग है, उत्थान का युग है, विस्तार का युग है, चरमोत्कर्ष के बाद उत्तरोत्तर ह्रास और पतन का युग है। यही सही है भाई, डी इज ए राइट आंसर. क्या है कि चरमोत्कर्ष पहले हुआ, फिर उसका उत्तरोत्तर ह्रास एवं पतन होता चला गया, ठीक है। ओके, बहुत बढ़िया, समझ में आ रहा है भाई सब कुछ। आइए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तैतालीस, फोर्टी थ्री क्या कहता है, जरा इसे ध्यान दे।
क्या कहता है भाई, ध्यान दें, रीत मुक्त कविता की विशेषता है, मतलब अब ध्यान दें, रीतिकाल में आपको रीतिबद्ध हुआ, रीत सिद्ध हुआ और रीत मुक्त। आपसे पूछा है कि रीति मुक्त कविताओं की विशेषता पूछा जा रहा है, थोड़ा सा उलझाऊंगा आपको, मतलब क्या चूज करना है। यह आंतरिक अनुभूतियों का काव्य है, बिल्कुल सही है भाई, आंतरिक अनुभूतियों को लेखकों का। यह मूलतः आत्म प्रधान और व्यक्तिगत है, ये भी सही है। यह सभी प्रकार की रूढ़ियों से मुक्त है, ये नहीं कहा जा सकता है, गलत होगा। और अभिव्यंजना में यह अभिधा मूलक है, ये भी सही है। मीन्स पहला दूसरा और चौथा, पहला दूसरा और चौथा, B is a right answer. ठीक है भाई, ओके। आइए अगला क्वेश्चन पर आइए। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर चौवालीस। क्वेश्चन नंबर चौवालीस को सुमेलित करिए भाई, फटाफट इसे आप सुमेलित करिए। देखिए क्या कहता है, रचना दिया है, रचना का चंडी चरित, फटाफट बताइए। मैंने आपको बताया था अभी शुरुआत में, चंडी चरित किसे मिलाएंगे, गोविंद सिंह से मिलाएंगे, ठीक है। हिम्मत बहादुर बिरदावली पद्माकर से मिलाएंगे। तो पहले में तीसरा, भाई मामला तो एक ही ऑप्शन में सेट हो गया, D is a right answer. लेकिन फिर भी देखते हैं, पहले का तीसरा हो गया, दूसरे का पहला, द्रोण पर्व बोलता संग्राम सार, बोले तो कुलपति, मतलब द्रोण पर्व या संग्राम सार कुलपति मिश्र, ठीक है। अगला क्या है कि सुजान चरित किसका है भाई, तो सूदन का है, सुजान चरित सूजन सूदन का है, मीन्स तीसरे का चौथा, और हिम्मत बहादुर बिरदावली डी का पांचवा, ठीक है भाई, B is a right answer. Okay, समझ में आ रहा है, सब कुछ समझ में आ रहा है, सब कुछ ठीक तो है भाई। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है भाई, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस कहता है, ये तो हो गया चौवालीस, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस क्या कहता है भाई, जरा इसे ध्यान दे। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, डॉक्टर पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल के अनुसार रामचंद्रिका है, क्या है भाई, ये असाध्य महा असाधारण महाकाव्य है, छंदों का अजायब घर। नहीं भाई, छंदों का अजायब तो परशुराम को केशवदास के केशवदास के क्या रामस्वरूप चतुर्वेदी ने कहा है छंदों को, ठीक है। निरस्त, हाँ ठीक, केशव निराला, ठीक है, किसी एक तो नहीं है भाई, छंदों का अजायब घर रामस्वरूप चतुर्वेदी ने कहा है उनके, क्या बोलते हैं कि किसके ग्रंथों का है भाई, केशव के, केशव के या हाँ केशव का ही बोला, ठीक है। यहाँ पे रामस्वरूप चतुर्वेदी इसको बोला, ये तो होगा नहीं। पूछा है पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल के अनुसार रामचंद्रिका क्या है, तो रामचंद्रिका फुटकर कवित्व, जी ये सही है, अलंकार ने फुटकर कवित्वों का संग्रह, C is a right answer. Okay, सब कुछ बढ़िया तो है भाई, समझ में आ रहा है बिल्कुल। आइए बस इतना ही भाई, रीतिकाल से मैंने आपको फोर्टी फाइव पैंतालीस क्वेश्चन कराया और ये पैंतालीस क्वेश्चन कम से कम सौ से दो सौ क्वेश्चन के बराबर हैं भाई। तो आप इसे अच्छे से प्रैक्टिस करिए और इतना देखिए कि मैं कितना कर पा रहा हूँ, खुद का स्वयं मूल्यांकन करिए। तो रीतिकाल भी आज यहाँ पे कंप्लीट हुआ, के बाद हम मिलते हैं आपको अगले क्लास में एक नए टॉपिक के साथ आधुनिक काल में, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है CUET India पे।